नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। इन दिनों बहुत चर्चा में है पेगासस। क्यों चर्चा में है ये जानकारी आपको होगी। हम जानते हैं कि पेगासस है क्या, चर्चा में क्यों है ये नहीं देखेंगे, हम देखेंगे कि पेगासस जो है ये होता क्या है। चलिए देखते हैं पेगासस स्पाईवेयर होता क्या है, इसको देखते हैं और ये काम कैसे करता है। चलिए, पेगासस सॉफ्टवेयर सॉरी पेगासस स्पाईवेयर भी जो है ये जासूसी करने वाला सॉफ्टवेयर का एक ही प्रकार है। हालांकि अब तक के स्पाईवेयर में सबसे उन्नत हैं, जो इसे सबसे खतरनाक बनाता है। पेगासस को इजरायली कंपनी एनएसओ ग्रुप द्वारा विकसित किया गया। गौरतलब है कि पेगासस एक सफ़ेद रंग का ताकतवर घोड़ा होता है जिसके बड़े-बड़े पंख होते हैं। ग्रीक माइथोलॉजी के अनुसार पेगासस की उत्पत्ति देवता पोसाइडन और मेडुसा से हुई थी। हालांकि पेगासस स्पाईवेयर हाल ही में जो है अधिक चर्चाओं में है, किंतु ये स्पाईवेयर पहली बार साल 2016 में सामने आया, जब संयुक्त अरब अमीरात में एक मानवाधिकार कार्यकर्ता को उनके आईफोन पर एक एसएमएस लिंक के द्वारा निशाना बनाया गया। ये पुनः 2019 में सुर्खियों में रहा, जब व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से इसके स्मार्टफोन में आने की खबरें सामने आई। इसके बाद व्हाट्सएप ने इस बात को भी स्वीकार किया कि उसके यूज़र इस स्पाईवेयर से प्रभावित हुए हैं तथा उसने अमेरिका के संघीय न्यायालय में एनएसओ ग्रुप के खिलाफ मुकदमा दायर किया। ये कैसे इस्तेमाल होता देखते हैं। सामान्य स्पाईवेयर को किसी उपयोगकर्ता के स्मार्टफोन आदि में डालने के लिए खास लिंक को उपयोगकर्ता के पास भेजा जाता है, जिस पर क्लिक करते हैं ये स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ता की स्वीकृति के बिना ही स्वयं ही उसके उपकरण में इंस्टॉल हो जाता है। पेगासस स्पाईवेयर को भी जो है ईमेल आदि के माध्यम से किसी व्यक्ति के स्मार्टफोन में इंस्टॉल किया जा सकता है। किसी उपकरण के इससे प्रभावित होने पर स्पाईवेयर उस उपकरण का पूरा नियंत्रण प्राप्त कर लेता है, जिसमें माइक्रोफोन तथा कैमरे का नियंत्रण भी शामिल है। पेगासस अन्य स्पाईवेयर की तुलना में अधिक उन्नत है। 2019 में इसके केवल व्हाट्सएप द्वारा मिस्ड कॉल के माध्यम से ही इंस्टॉल होने की बात सामने आई थी। इसके अतिरिक्त वर्तमान में स्पाईवेयर के से किसी स्मार्टफोन आदि को संक्रमित करने के लिए उपकरण के ऑपरेटिंग सिस्टम या किसी अन्य सॉफ्टवेयर में मौजूद खामियों का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तकनीक में जो उपयोगकर्ता को किसी लिंक पर क्लिक करने की आवश्यकता नहीं होती, इसे जीरो क्लिक अटैक भी कहा जाता है। 2019 में व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से भेजा गया पेगासस स्पाईवेयर इसका उदाहरण है। इन्हें इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि यूज़र <clears throat> डिवाइस यूज़र को डिवाइस में स्पाईवेयर के होने का पता ना चल सके।
अब देखते हैं कि कितना खतरनाक है पेगासस स्पाईवेयर, ये देखते हैं। साइबर सुरक्षा जानकारों के मुताबिक पेगासस किसी डिवाइस को स्कैन करने के बाद यूज़र के मैसेज और ईमेल को पढ़ने, कॉल सुनने, स्क्रीनशॉट लेने, ब्राउज़र हिस्ट्री और कॉन्टैक्ट जैसी जानकारी पाने के लिए एक मॉड्यूल इंस्टॉल करता है। मूल रूप से ये टारगेट के डिवाइस पर होने वाली हर एक्टिविटी की जासूसी कर सकता है। पेगासस यूजर्स की अनुमति या जानकारी के बिना फोटो, वीडियो अथवा ऑडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए कैमरे या माइक्रोफोन को एक्टिव कर सकता है। ये कॉल और वॉइस मेल सुन सकता है। ये लोकेशन डेटा भी एकत्रित कर सकता है। पेगासस एन्क्रिप्टेड ऑडियो स्ट्रीम भी सुन सकता है और एन्क्रिप्टेड मैसेज को भी पढ़ सकता है, जिसमें व्हाट्सएप और सिग्नल जैसे मैसेजिंग ऐप भी शामिल हैं। बचाव के तरीके क्या हैं? अब बात करें तो बचाव की बात करें तो एक बार किसी स्मार्टफोन में पेगासस स्पाईवेयर के इंस्टॉल हो जाने के बाद व्यक्ति के पास अपने उपकरण को बदलने के अतिरिक्त कोई अन्य विकल्प नहीं बचता। इससे प्रभावित हो चुके लोगों को सलाह दी जाती है कि वे नए उपकरण का इस्तेमाल करें तथा सभी महत्वपूर्ण खातों जैसे social media account, email account, internet banking आदि के पासवर्ड को तत्काल बदल दें। हालाँकि सामान्य परिस्थिति में कुछ आसान से कदमों को उठाकर हम स्पाईवेयर समेत कई अन्य मेल वेयर्स से अपने उपकरणों को सुरक्षित रख सकते हैं। किसी भी संदिग्ध वेबसाइट पर अपनी महत्वपूर्ण जानकारी दर्ज न करें। सार्वजनिक स्थानों में वाईफाई द्वारा इंटरनेट इस्तेमाल करने के दौरान बैंकिंग लेन देन न करें। किसी वेबसाइट पर भुगतान करने या किसी अन्य महत्वपूर्ण जानकारी को दर्ज करने से पहले उस वेबसाइट के एसएसएल सर्टिफाइड होने को सुनिश्चित करें। इसकी जांच वेबसाइट के बगल में बने ताले के निशान से की जा सकती है। हमने ऊपर जाना कि वर्तमान में किसी व्यक्ति के स्मार्टफोन आदि में जो है मेलवेयर इंस्टॉल करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम या किसी अन्य सॉफ्टवेयर में मौजूद खामी का इस्तेमाल किया जा सकता है। अतः इन्हीं खामियों को समय समय पर कंपनी द्वारा सुधार कर नए अपडेट निकल निकले जाते हैं। अतः स्मार्टफोन, कंप्यूटर आदि के ऑपरेटिंग सिस्टम तथा अन्य सभी सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहें। हम दैनिक जीवन में ऑनलाइन सेवाओं हेतु कई वेबसाइट्स पर या एप्लीकेशन में अपनी ईमेल दर्ज करते हैं, किंतु ऐसी वेबसाइट से उपयोगकर्ता के ईमेल पते कई बार चुरा लिए जाते हैं, जिसके पश्चात हम दैनिक जीवन में <clears throat> बात करते हैं तो ये उपयोगकर्ता ईमेल पते कई बार चुरा लिए जाते हैं, जिसके पश्चात इन उपयोगकर्ताओं को मेलिशियस सॉफ्टवेयर युक्त लिंक ईमेल द्वारा किसी ऑफ, ऑफर इत्यादि के नाम से भेजी जाती है। तो किसी भी संदिग्ध ईमेल में दी गई लिंक को ना खोलें। इसके अतिरिक्त एंटी स्पाईवेयर अथवा एंटीवायरस जैसे सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल भी मेलिशियस सॉफ्टवेयर से बचाव किया जा सकता है। अब पेगासस की कीमत देखें। पेगासस जैसे स्पाईवेयर को इस्तेमाल करने के की जो लागत है बहुत अधिक है। 2016 में न्यूयॉर्क टाइम्स द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट में बताया गया कि पेगासस को इंस्टॉल करने के लिए एनएसओ सरकारी एजेंसियों ने जो है कितना पाँच लाख डॉलर करीब 3.7 करोड़ रुपए का शुल्क लेता है। इसके अतिरिक्त ये 10 आईफोन उपयोगकर्ता की जासूसी करने के लिए छः लाख पचास हज़ार डॉलर यानी 10 एंड्रॉयड उपयोगकर्ताओं के लिए छः लाख पचास हज़ार डॉलर, पाँच ब्लैकबेरी जो उपयोगकर्ताओं के लिए पाँच लाख डॉलर तथा पाँच सिम्बियन उपयोगकर्ताओं के लिए <clears throat> जो है तीन लाख डॉलर का शुल्क लेता है। तो ये थी पेगासस के बारे में जानकारी। इसे आगे बढ़ाएँ, कैसा था वीडियो ज़रूर बताएँ।